जय हिंद सभी साथियों को, स्वागत है आपका CAREER WITH ARUN में। मैं हूं अरुण पवार। तो जुड़ जाइए सभी भाई बहन, कैसे हैं? और बेटा जो बच्चे पहली बार हमारी क्लास में आए हैं तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। काफ़ी कमेंट और कॉल आ रही थी कि सर जी SSC GD 2023-24 जो है एज रिलैक्सेशन मिलेगा, कितना मिलेगा, दो या तीन साल का मिलेगा, एज काउंट कब से होगी? तो बेटा आज आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप कहीं से भी हैं तो बेटा फ्री अपकोस्ट क्लासें चल रही हैं, आपको बैच लेने की जरूरत नहीं है किसी का भी, आप फ्री आइए और हम इतनी जो आपको एक एक हजार रुपए में तैयारी करवा रहे हैं, बिल्कुल हम फ्री करवा रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर आइए और हमारे साथ जुड़िए। फ्री पीडीएफ, वीकली टेस्ट, हर चीज आपको यहाँ से प्रोवाइड करा दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है ऐप का, वहां से ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए देरी न करते हुए अपनी बात पर आते हैं। देखिए हमारी पहली बात क्या है, मैं बात कर लेता हूं सर जी SSC GD की। किसकी बेटा? SSC GD की 2023 और बेटा 24, ठीक है, 2023 और 24 की बात होगी किस पर? एज पर, ठीक है बेटा, एज पर। एज में सर जी ये बताइए, एज में छूट मिलेगी भी या नहीं मिलेगी? तो बेटा मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ज्यादा तो नहीं, दो साल की आपको छूट जरूर मिलेगी इसमें। कितने साल की बेटा? दो साल की छूट मिलेगी SSC GD की तरफ से। आप कहोगे कि सर जी दो साल की कैसे मिल जाएगी? आपने एक बार ये बोला था कि कोरोना के बाद जो वैकेंसी आई है उसके बाद ये वैकेंसी आ गई, अब तो कोई छूट का मैं मेथड ही नहीं रखता, ठीक है, कि अब छूट का कोई मेथड भी नहीं रखता कि सर जी अब छूट मिल जाए हमें, ठीक है। तो बेटा मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, दो साल की छूट का कारण क्या है, दो साल की छूट का कारण क्या है? दो साल की छूट का कारण है बेटा आपका, जैसे आपने देखा वैकेंसियों को लेकर, वैकेंसियों को लेकर इंक्रीज होता है, वैकेंसियों को लेकर इंक्रीज होता है, और कोरोना के बाद दूसरी ये वैकेंसी है वो जो है ओल्ड वैकेंसी के रूप में देकर इसमें आपको दो साल की छूट दी जाएगी। कितने साल की? दो साल की। एसएससी ने नहीं बोला है ये बात, एसएससी ने नहीं बोला है। हमें कुछ प्रयास करने होंगे, हमें, हमें कुछ प्रयास करने होंगे। इस चीज को लेकर हमें कुछ प्रयास करने होंगे और प्रयास तभी बनता है जब एकजुट होकर हम अपना ट्वीट करेंगे, सरकार को अपनी बात रखेंगे, तो बेटा तब हमारी सुनवाई हो सकती है एज में, ठीक है। वैसे दो साल की छूट की उम्मीद है कि आपको दो साल की छूट मिल जाएगी। आप कहोगे सर जी एज काउंट कब से होगी? फिर एज काउंट की अगर बात की जाएगी कब से होगी, कब से होगी? तो बेटा एज काउंट की अगर बात होगी तो एज काउंट होगी आपकी एक जुलाई, एक जुलाई 2023 से, ठीक है बेटा, एक जुलाई 2023 से आपकी एज काउंट हो जाएगी। टेंशन नहीं लेना, सबको एक साथ रहना है, ट्वीट अभियान चला रहे हैं, ठीक है, और अपनी बात जो है सरकार तक हमें पहुंचानी है, तो पहुंचेगी कैसे? जब हम एक साथ लड़ेंगे, एक साथ प्रयास करेंगे, तभी हमारी बात सरकार तक पहुंचेगी। और अब जो है इलेक्शन है, सबसे बड़ी बात है इलेक्शन, ठीक है। इलेक्शनों के समय अगर हम सरकार से कुछ भी मांग लेते हैं वो हमें मिल जाता है, सबसे बड़ी बात यह है। और भैया बीजेपी की सरकार है और तुम्हें पता हर वैकेंसी राजनीतिक होती है, ठीक है। तो बेटा ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपनी तैयारी में लग जाइए, जो नहीं लगे हैं तैयारी करते रहिएगा, ठीक है। वो बाकी निर्णय तो ऊपर वाले के हाथ में ही है, हम तो सिर्फ प्रयास कर सकते हैं, आपके साथ खड़े हो सकते हैं। आप कहोगे कि सर जी यहाँ धरना देना, तो सबसे पहले हम बैठ जाएंगे आपके साथ आके, ठीक है। तो बेटा मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए जय हिंद, जय भारत।